रूहानी का खुशी का ठिकाना ना रहा ये सुनकर, लेकिन बीच में ही तरंग बोल पड़ा, नो मासी है चाची। रूहानी मुस्कुराए और बोली, कुछ भी हो, क्या तुम सच कह रही हो? हम्मा तन्वी ने शर्माते हुए कहा तो आराधना जी और काम्या जी दोनों आगे बढ़कर तन्वी को गले से लगा ली। रूहानी ने एक सेरावंट से कहा, पूजा की थाल ले आओ। सर्वेंट पूजा की थाल लेने चला गया। वही विवान साइड में खड़ा सबको खुश होता देख रहा था, उसके चेहरे पर भी मुस्कान थी। वही आराधना जी और काम्या जी दोनों बेहद खुशी से तन्वी को बस आशीर्वादें दिए जा रही थी, जिन्हें शब्दों में बयां कर पाना बेहद मुश्किल था। कुछ ही देर में सर्वेंट ने पूजा की थाल लाकर रूहानी को थमा दी। रूहानी ने थाल आराधना जी और काम्या जी जी की ओर बातें हुए कहा, दादी पहले आरती उतारे। दोनों दादियों ने पूजा की थाल अपने हाथ में रखी, फिर सभी घर के लिविंग एरिया में बने पूजा घर में चले गए, जहां सबने मिलकर खुशी खुशी आरती की और अपने कमरे में चले गए। विवान और रूहानी भी अपने कमरे में थे। रूहानी विवान के सर पर अपना सर रखे कुछ सोचे जा रही थी, वही विवान भी अपनी आंखें बंद किए सब कुछ महसूस कर रहा था। बहुत वक्त लगा हमें आप तक आने में, बहुत फरियाद की खुदा से आपको पाने में, कभी तुम ये दिल तोड़कर मत जाना, हमने उम्र लगा दी आप जैसा सनम पाने में। क्या या क्या प्यार है। तभी रूहानी ने अचानक हिचकिचाते हुए कहा, हमने अभी सपना देखा कि हम तुमसे दूर जा रहे हैं, बहुत दूर, और तुम हमें रोक भी नहीं रहे हो। रूहानी की आवाज़ सुन विवान ने अपनी आंखें खोली, फिर उसने रूहानी के सर पर अपना हाथ फेरते हुए बोला, तुम अगर यमराज के पास भी चली गई ना तो मैं तुम्हें वहां से भी उठा लाऊंगा। इतनी मोहब्बत करते हो हमसे। रूहानी ने टिमटिमाते आंखों से कहा तो विवान कहने लगा, आपके साथ है दिल का साहिल, आपका प्यार है दिल की मंजिल, आप रहे मेरी हर खुशी में शामिल, आप मिल जाओ तो इस दिल को और नहीं कुछ करना हासिल। वाओ, हमें भी तुमसे उतनी हो मोहब्बत है जितनी तुम्हें हमसे। हर अल्फाज में एहसास लिखा जाता है, यहाँ पानी को भी प्यार लिखा जाता है। मेरे जज्बात से वाकिफ है मेरी कलम भी, प्यार लिखो तो तेरा नाम लिखा जाता है। बहुत मोहब्बत है तुमसे, तुमने मुझे बहुत बदल दिया है, पहले मैं ऐसा नहीं था, दीवाना सा, तुम्हारी इश्क में हम दीवाने बन गए। विवान ने कहा तो रूहानी ने अपना सार विवान के सीने में वापस से टिकाया और सो गई। वही विवान भी प्यार से उसके सर को सहलाते सहलाते कब सोफे में ही बैठे बैठे सो गया उसे खुद पता नहीं चला।
सुबह हुई, विवान और रूहानी सोफे में ही सो रहे थे। उनके चेहरे पर एक अलग सा सुकून नजर आ रहा था। विवान की जब आंखें खुली तो उसने देखा रूहानी मस्त सी उसकी बाहों में बच्चों की तरह दुनिया से बेखबर सो रही है। उसे यूं सोया देख विवान की निगाहें एक पल उसी पे ठहर सी गई, लेकिन अगले ही पल इसे रूहानी को परेशान करने के लिए मस्ती सूझी और उसने एक झटके में रूहानी को अपनी गोद में उठाया और इसे बाथरूम में ले जाकर बाथटब में डाल दिया, जिससे हड़बड़ाते हुए रूहानी की नींद खुली और उसने नींद के मारे विवान का हाथ पकड़कर खींच लिया, जिससे विवान बाथ टब सीधा रूहानी के ऊपर आ गिरा। रूहानी की काली भूरी आंखें विवान के नीली नीली आंखों से टकराए। मेरा हर लम्हा चुराया आपने, आंखों को एक ख्वाब दिखाया आपने, हमें जिंदगी दी किसी और ने, पर प्यार में जीना सिखाया आपने। दोनों एक टक बस एक दूसरे की आंखों में खोए जा रहे थे। कुछ ही पलों में रूहानी में खुद विवान की आंखों से अपनी नज़रें फेर ली, जिसे देख विवान के रूहानी के चेहरे को अपने हाथ में थामा, फिर घिरे से उसके लबों को चूमते हुए बोला, क्या चाहूँ रब से तुम्हें पाने के बाद, किसका करूँ इंतज़ार तेरे आने के बाद, क्यों मोहब्बत में जान लुटा देते हैं लोग, मैंने भी यह जाना इश्क करने के बाद। रूहानी ने भी विवान के हाथों पर अपना हाथ रखा और कहने लगी, तेरी धड़कन ही जिंदगी का किस्सा है मेरा, तू जिंदगी का एक अहम हिस्सा है मेरा, मेरी मोहब्बत तुझसे सिर्फ लफ्जों की नहीं है, तेरी रूह से रूह तक का रिश्ता है मेरा। फिर से दोनों एक दूसरे की आंखों में झांकने लगे, जिससे अचानक से विवान की आंखों में नमी उतर आई। उसने अपनी नज़रें फेर ली तो रूहानी बाथ टब से उठी और वहां से चली गई। कुछ ही देर में विवान भी फ्रेश होकर आ गया। दोनों रेडी हुए और ब्रेकफास्ट के लिए डाइनिंग एरिया में आ गए, जहां पहले से ही सब मौजूद थे। सब ऑफिस के लिए निकलने लगे तो रूहानी ने तन्वी के कंधे पर अपना हाथ थपथपाते हुए बोली, क्या तनु मैडम कहाँ चली ऑफिस? तन्वी ने मासूमियत से कहा तो रूहानी तन्वी के पेट के तरफ देखते हुए बोली, देख रहे तरवी मतलब तरंग और तन्वी का नाम मिलाकर के पुत्रिया पुत्री कैसे आपकी ममा आपका ख्याल नहीं रख रही है। मतलब तन्वी ने फिर से पूछा तो रूहानी बोली, मतलब यही कि अब जब तक ये बेबी इस दुनिया में नहीं आ जाता तुम ऑफिस नहीं जाओगी। इतना बोल रूहानी भागते हुए वहां से चली गई। वही तन्वी की मुंह की बात मुंह में ही रह गई। रूहानी ऑफिस के लिए निकल चुकी थी। इधर विना बहुत बड़ी मुसीबत में फंसी थी। पूरे मुंबई में कोई नहीं जानता था कि विना किसकी बहन है, लेकिन उसे कल रात एक झटका सा मिला। वो जब अपने मॉडलिंग ग्रुप के सीईओ से मिलने गई तो ग्रुप के सीईओ ने विना से कुछ ऐसा कहा जिसे सुन आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी।
फ्लैशबैक कल रात के नौ बजे मुंबई पार्टी में आज विना के बॉस या कहो उस पूरे मॉडलिंग ग्रुप के बॉस युग शेखावत ने एक पार्टी अरंगे की थी। सबने बहुत मस्ती की, सब घर चले आए, लेकिन विजय ने विना को कुछ काम का बोलकर थोड़ी देर रोक लिया। सबके जाने के बाद युग विना को अपने कमरे में कुछ काम का कह कर ले आया। फिर विना ने उससे पूछा, सर आपको कुछ काम है क्या हमसे? हम्मम, युग ने ठंडे स्वर में कहा। जी कहिए, विना ने कहा। तो विजय बोल पड़ा, मुझे तुमसे एक बच्चा चाहिए। सर आप ये क्या कह रहे हैं, बच्चा और हमसे? विना ने युग की बात सुनकर हैरानी से कहा। तो युग उसके सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया, प्लीज़ मेरी बात मान जाओ, तुम्हें इस काम के लिए जितने पैसे चाहिए होंगे मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हो, और हाँ मैं तुम्हें टच भी नहीं करूँगा, सरोगेसी के जरिए मुझे तुमसे एक बच्चा चाहिए। विना काफ़ी हैरान थी, उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो जवाब दे तो दे क्या। वो बेहद सन पड़ चुकी थी। वही युग ने विना का हाथ थामा, फिर बोला, प्लीज़ मेरी आखिरी उम्मीद तुम ही हो, तुम्हें अगर करोड़ों की ज़रूरत होगी तो मैं तुम्हें करोड़ों रुपये देने के लिए तैयार हूँ, पर हमें पैसे नहीं चाहिए और ना हम ये कर सकते हैं, विना ने कहा और वहाँ से चली गई। वही युग को ये बच्चा सिर्फ इसलिए चाहिए था क्योंकि उसे लड़कियों के करीब जाने से भी नफरत थी, लेकिन उसके दादाजी जो काफ़ी बीमार थे उन्हें मरने से पहले युग के बच्चे को देखना था, इसलिए युग ने बिना शादी के ही बच्चे के लिए विना से बात की क्योंकि अब तक में उसे वही सबसे सरल लड़की नजर आई थी। Flashback and. वीना कल रात के युग की बातों के बारे में ही सोच रही थी कि उसके कमरे में सलोनी जी आई और फिर वीना से बोली, वीना बेटा आपका फाइनल कंपटीशन कब है? सलोनी जी की आवाज़ सुन वीना झट से पलटी और बोल पड़ती हैं, बुआ जी बस पंद्रह दिन और बचे हैं, वैसे आप क्यों पूछ रही हो? वो इसलिए क्योंकि तुम्हारे कंपटीशन के बाद हम दिल्ली जाएंगे, because हम दादी बनने वाले हैं और आप बुआ। सलोनी जी की बात तो पहले विना समझ नहीं पाई, लेकिन अगले ही पल वो उछल पड़ती है, what Tanvi pregnant है, आई I mean mean, हम बुआ बनने वाले हैं। इतना बोल विना खुशी से उछलते हुए सलोनी जी के गले लग गई। सब बहुत खुश थे। ऐसे ही तीन से चार दिन और बीत गए। विवान और रूहानी अपने कमरे में थे। अभी रात का वक्त था, सब डिनर करके अपने अपने कमरे में थे। रूहानी विवान के सर पर अपना सर टिकाते हुए बोली, क्यों माँ हम भी बेबी प्लान करें? इस पर विवान रूहानी के सर पर अपना हाथ घुमाते हुए बोला, मैं तो तैयार ही हूँ, तुम्हारा जब मन हो हम कर लेते हैं।
बड़े बेशरम हो तुम, रूहानी विवान को धक्का देते हुए बोली तो विवान ने खिंचकर रूहानी के हाथों को पकड़ लिया। रूहानी शर्म से मरे जा रही थी, लेकिन वही विवान ने रूहानी के होठों पर अपने होठ रख दिए। रूहानी भी फुल मूड में थी, उसने भी विवान का पूरा साथ दिया और कुछ ही पलों में वो बेड में एक दूसरे में खोए थे। ऐसे ही सुबह हो गई। सब नाश्ता करके ऑफिस चले गए। तरंग भी ऑफिस के लिए निकल रहा था कि तन्वी ने हल्का सा उठते हुए कहा, आज ऑफिस मत जाओ प्लीज़, मुझे कहीं घूमने का मन कर रहा है। तरंग पलटा और तन्वी के पेट में अपना हाथ घुमाते हुए बोला, देख रहे हो बेबी, आपकी मम्मा मुझे कितना तंग करती है, आप ही इन्हें कुछ समझाओ। अच्छा तो अब मेरी शिकायतें मेरे बेबी से की जा रही है, सही है भाई, तन्वी ने थोड़ा अकते हुए कहा तो तरंग आया और तन्वी के गले लग गया। I love you so much यार, नहीं जा रहा हूँ मैं ऑफिस, आज पूरा दिन तुम्हारे नाम। Thank you so much Tanvi बोली और फिर तरंग से अलग होकर रेडी होने चली गई। कुछ ही देर में दोनों घूमने निकल गए। वही रूहानी को अकेले ऑफिस में बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा था। उसने कार्तिक को कॉल किया, लो कार्तिक, आना कहीं घूमने चलते हैं यार। क्यों तेरा पति कहाँ है? कार्तिक ने हंसते हुए कहा तो रूहानी बोल पड़ी, विवान ऑफिस में है और हम उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं, और तू आ, हम कहीं घूमने चलते हैं। अच्छा ठीक है बाबा, आता हूँ, कार्तिक बोला और कॉल कट कर दिया। वही रूहानी अपने फ़ोन में विवान की फ़ोटो निकाल कर देखने लगी। तेरी धड़कन ही ज़िंदगी का किस्सा है मेरा, तू ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है मेरा, मेरी मोहब्बत तुझसे सिर्फ लफ्जों की नहीं है, तेरी रूह से रूह तक का रिश्ता है मेरा। कुछ ही देर में रूहानी के केबिन का दूर ओपन हुआ तो कार्तिक अंदर आया। कार्तिक को देख रूहानी उठी और आगे बढ़ते हुए बोली, चल। अरे कहा ये तो बता दे, कार्तिक ने अपना सर खुजाते हुए बोला तो रूहानी बोल पड़ी, विवान के ऑफिस। तू पागल हो गई है मेरे साथ, तू विवान सर के ऑफिस जाएगी और अभी तो तू उन्हें डिस्टर्ब ही नहीं करना था तो फिर? हाँ नहीं करना था पर अब करना है, चल बोल। रूहानी ने कार्तिक का हाथ पकड़ा और केबिन के बाहर आ गई। कार्तिक उससे बस एक ही बात कहे जा रहा था, क्यों तू बच्चे की जान लेवाने पर तुली है। कार्तिक को सच में विवान ने बहुत डर लगता था। Audio by Sakil J X zero seven. कुछ ही देर में रूहानी के केबिन का दूर ओपन हुआ तो कार्तिक अंदर आया। कार्तिक को देख रूहानी उठी और आगे बढ़ते हुए बोली, चल। अरे कहा ये तो बता दे, कार्तिक ने अपना सर खुजाते हुए बोला तो रूहानी बोल पड़ी, विवान के ऑफिस।
तू पागल हो गई है मेरे साथ, तू विवान सर के ऑफिस जाएगी और अभी तो तू उन्हें डिस्टर्ब ही नहीं करना था तो फिर? हाँ नहीं करना था पर अब करना है, चल बोल। रूहानी ने कार्तिक का हाथ पकड़ा और केबिन के बाहर आ गई। कार्तिक उससे बस एक ही बात कहे जा रहा था, क्यों तू बच्चे की जान लेवाने पर तुली है। कार्तिक को सच में विवान ने बहुत डर लगता था। वही रूहानी कार में बैठी, कार्तिक भी परेशान सा कार में बैठा और फिर वो विवान की ऑफिस के लिए निकल गए। लगभग 45 मिनट में कार ओबरोई इंडस्ट्रीज के सामने रुकी। रूहानी बाहर निकली तो उसकी सामने टिक गई जहां विवान अपनी कार के पास खड़ा था। वही कार्तिक अभी भी कार के अंदर था, उसने भी विवान को वहां देख लिया और मौका पाकर भाग निकला। वही विवान के साथ अभी माहिर था, वो दोनों कुछ बातें कर रहे थे। वही थोड़ी देर में माहिर ऑफिस के अंदर और विवान कार में बैठने ही वाला था कि रूहानी अचानक से उसके सामने आई और फिर बोल पड़ती है, कहाँ जा रही हो? रूहानी को वहाँ अचानक से देख विवान हैरान था। वो अपने ब्लैक गॉगल्स को निकालते हुए बोला, तुम यहाँ क्या कर रही हो? इस पर रूहानी खिसियाते हुए बोली, बस ऐसे ही। अच्छा ठीक है, अब घर चलो, विवान ने बिल्कुल शांत स्वर में कहा तो रूहानी उसे घूरते हुए बोली, how unromantic यार, जरा सी भी मेरी फीलिंग्स को समझा करो यार। अच्छा तो हमारी डॉल को कहीं घूमना है, कोई नहीं हम घुमा लाएंगे उन्हें। फिर वो रूहानी की ओर देखते हुए बोला, मेरे आइलैंड वाले फार्म हाउस चलोगी? वह ये सुन तो रूहानी की खुशी इस तरह झलकने लगी कि वो तो बस झट से विवान को गले ही लगा लिया। बहुत वक्त लगा हमें आप तक आने में, बहुत फरियाद की खुदा से आपको पाने में, कभी तुम ये दिल तोड़कर मत जाना, हमने उम्र लगा दी आप जैसा सनम पाने में। तारांकन थोड़ी ही देर में दोनों कार में बैठे और और निकल गए। वही बालकनी में खड़ी राधिका ऐसे यूं इतने हक के साथ रूहानी को विवान के गले लगते देख रही थी। एक बार फिर उसकी आंखें उल्लू की तरह बड़ी थी विवान और रूहानी को देखकर। आखिर रिश्ता क्या है इनका, सर जब इनके पास होते हैं तो इतने सॉफ्ट बन जाते हैं, रूहानी मैम की इतनी फ़िक्र करते हैं, कुछ तो है इनके बीच, कुछ गहरा, बहुत गहरा। फिर वो अपने दिमाग पर और जोर डालते हुए बोली, लेकिन क्या है, ये पता करना होगा, लेकिन को कुछ भी है इन दोनों के बीच बहुत स्पेशल है। इधर विवान और रूहानी दोनों कार में थे। रूहानी बड़ी ही एक्साइटेड थी आइलैंड के फार्म हाउस जाने के नाम पर। उसे लग रहा था कि वो विवान के सीने से लगी रहे और उसे बस thank you thank you बोलते रहे। कुछ ही देर में दोनों पहले घर पहुंच गए। रूहानी और विवान सीधा अपने कमरे में आ गए। अब भाई फार्म हाउस तो वो कल ही जा सकते थे।
अब रात हो चुकी थी इसलिए उन दोनों ने डिनर किया और सो गए। ऐसे ही सुबह हो गई। रूहानी आज जल्दी उठ गई, लेकिन उसने देखा विवान उससे पहले ही उठ चुका है और कमरे में भी नहीं है। वो उठी और जाकर फटाक से फ्रेश हो गई और साथ ही साथ रेडी भी हो गई। रूहानी ने अभी वाइट प्लाजो पैंट और रेड कुर्ती पहन रखी थी। फिर उसने बड़े ही अच्छे तरीके से वाइट बनारसी दुपट्टा राइट साइड ले कंधे पर पिन अप कर लिया था। फिर उसने अपने बाल भी खुले रखे थे। चेहरे पर अभी भी कोई मेकअप नहीं था, लेकिन उसके बावजूद वो दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की लग रही थी। रूहानी थोड़ी ही देर में नीचे लिविंग एरिया में आए तो वहाँ आते ही उसकी आंखें चौड़ी होगी। उसने देखा घर पर कोई आया हुआ था। वो कौन थे ये रूहानी को नहीं पता था। रूहानी रेलिंग पर खड़ी थी कि उसके कान में आवाज़ आई, मिसेज ओबरोई, हमने आपको पहले भी वार्न किया था, लेकिन आपने हमारी कोई बात नहीं मानी और ना ही किसी को कुछ बताने दिया। जैसे ही रूहानी के कान में वो आवाज़ गई, वो हैरानी के साथ वही खड़ी सब कुछ सुनने लगी। वही इस बार आराधना जी की आवाज़ सुनाई पड़ी, कितना वक्त है हमारे डॉक्टर साहब। आराधना जी की वॉइस में एक अलग सा दर्द था, जिसे सुन रूहानी एक पल के लिए ऊपर से नीचे तक हिल गई। वही उस आदमी ने एक बार फिर आराधना जी से बोले, लास्ट स्टेज है, अब ज़्यादा वक्त नहीं है आपके पास। रूहानी को ज़्यादा कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर बात किस बारे में हो रही है, लेकिन वो इस बात को तोड़-फोड़ के जोड़ती है तो वो जिस अंजाम में पहुंची वो काफ़ी खतरनाक था। वो जल्दी से वहां आई और चीखते हुए बोली, क्या हुआ आपको? इस वक्त वहाँ लिविंग एरिया में वो आदमी और आराधना जी थे सिर्फ, और कोई भी नहीं था। वही आराधना जी अचानक से वहाँ रूहानी को देखकर हैरान थी, वो कुछ भी न बोल पा रही थी। वही रूहानी एक कदम उस आदमी की तरफ बढ़ी, फिर डरी डरी आवाज़ में बोली, क्या हुआ है दादी को? उस आदमी ने अपना चश्मा उतारते हुए निराशा भरी आवाज़ में बोला, आराधना जी को ब्लड कैंसर है जो अब अपने लास्ट स्टेज पर है। वो आदमी डॉक्टर थे जो आराधना जी का हमेशा से इलाज करते आए थे। डॉक्टर रूहानी को इतना बोल वहां से चले गए, लेकिन वही रूहानी को ये सुनकर बहुत बड़ा झटका लगा था, ये जानकर कि आराधना जी ब्लड कैंसर है और वो बहुत वक्त पहले से, लेकिन उन्होंने इस बारे में किसी को नहीं बताया और अब उनका कैंसर लास्ट स्टेज पर है। रूहानी की आंखें नम हो गई थी। वो धीमी धीमी कदमों से आराधना जी की तरफ बढ़ी, जिन्होंने अपना सर नीचे की ओर झुकाए रखा था। वो उनके पास गई और सीधा उनके गले लगते हुए बोली, दादी आपको ब्लड कैंसर है और आपने हमें ये बताना भी जरूरी नहीं समझा।
रूहानी की दिल कलप रहा था। वही आराधना जी भी उसे खुद में समेटते हुए बोली, प्लीज़ ये बात विवान को मत बताइएगा, वो ये बात बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। आराधना जी के मुंह से ऐसी बात सुन रूहानी हैरान थी। उन्हें अभी भी किसी की अपनी फिक्र थी, उन्हें अभी भी विवान की फिक्र सता रही थी क्योंकि वो जानती थी कि विवान सबसे ज़्यादा उनसे ही प्यार करता है, शायद रूहानी से भी ज़्यादा। वही रूहानी बोल पड़ी, आप क्या कह रही है, आपको पता भी है, विवान को ये जानना बहुत ज़रूरी है, वो आपके पोते हैं। इस पर आराधना जी रूहानी के सामने अपना हाथ जोड़कर खड़ी हो गई, हमारे पास अब ज़्यादा वक्त नहीं है और जो भी वक्त बचा है उसमें हम विवान या विना को खुद के लिए परेशान होता नहीं देख सकते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे जाने से पहले विना अपना सुपर मॉडल बनने का मुकाम हासिल कर ले, विवान और आपको साथ देखे। अगर विवान को हमारी इस बीमारी के बारे में पता चल गया तो वो चैन से नहीं रहेगा, जमीन आसमान एक कर देगा। लेकिन अब आप भी जानती हो मेरा बच पाना मुश्किल है। आराधना जी फिर थोड़ा रुक कर बोली, रूहानी हमारे पास आइए। रूहानी के कान में ये आवाज़ गूंजी तो सदमे से बाहर आई और अपने कदम आराधना जी की तरफ बढ़ा दिए। आराधना जी उसके सर पर अपना हाथ घुमाते हुए बोली, आप हमारी कसम खाए कि आप इस बारे में किसी को भी नहीं बताएगा। रूहानी हैरान थी, लेकिन वो भी एक बहुत अच्छी डॉक्टर थी, इसलिए वो जानती थी कि आराधना जी का अब बचना नामुमकिन है और वो भी ये भी जानती थी कि विवान सच में ये जानकर टूट जाएगा। उसने अपने आप को संभाला और आराधना के सर पर अपना हाथ रखकर बोला, नहीं बताएंगे। आराधना जी भी उसके गले लग गई। वो दोनों वहाँ थे ही कि पीछे से एक आवाज़ आई, आजकल आप लोगों ने हमें तो भुला ही दिया है। पीछे तन्वी खड़ी थी। रूहानी और आराधना जी ने अपने आंसू पोछे और फिर चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल लाते हुए बोली, हमम। वो भी आगे आई और उन दोनों के गले का लग गई। थोड़ी देर सभी लिविंग एरिया में मौजूद हुए विवान को छोड़कर। रूहानी ने इधर उधर देखा, विवान कहीं भी सुबह से ही नजर नहीं आ रहा था। उसने सबकी तरफ देखते हुए बोला, विवान कहाँ गए हैं, आपको पता है? नहीं बेटा, काम्या जी ने कहा। फिर सबने ब्रेकफास्ट किया और अपने अपने कमरे में चली गई। आज रूहानी और विवान एक हफ्ते के लिए फार्म हाउस जाने वाले थे, लेकिन अब रूहानी ने खुद में ही ये प्लान कैंसिल कर दिया था। उसने जब आराधना जी के बारे में जाना तो उसका कहीं भी जाने का मन नहीं हो रहा था। वो शांत मन से ऑफिस के लिए निकल गई। ऐसे ही ग्यारह बज गए। ग्यारह बजे रूहानी को विवान का कॉल आया। Doll where are you? Call की दूसरी तरफ से विवान ने कहा।
मैं ऑफिस में हूँ, रूहानी बोली। तुम्हें याद है ना आज हम फार्म हाउस जाने वाले हैं, विवान ने हल्का सा गुस्से में कहा, क्योंकि उसे गुस्सा आ रहा था कि आज वो और रूहानी फार्म हाउस जाने वाले थे, लेकिन फिर भी रूहानी ऑफिस चली गई। लेकिन वही रूहानी का मन बहुत उदास था। वो बस चार वर्ड में बोली, हमें जाने का मन नहीं। इतना बोल उसने कॉल कट कर दिया। वो जानती थी कि विवान उसके इस रिएक्शन से उस पर बहुत गुस्सा करेगा, लेकिन अभी वो खुद पर कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। हुआ भी कुछ ऐसा ही। विवान इस वक्त घर पर था। आज उसकी एक इम्पोर्टेंट मीटिंग थी जिसे उसने सुबह ही फाइनल किया था रूहानी के साथ फार्म हाउस जाने के लिए, क्योंकि वो किसी भी तरह रूहानी को उदास नहीं कर सकता था। लेकिन यहाँ उल्टा हो गया था। उसके बिना कुछ करे रूहानी ने सीधे जाने से इनकार कर दिया। इतना तक तो ठीक था, लेकिन उससे उससे ढंग से बात तक नहीं की थी। विवान गुस्से की घूंट पिए जा रहा था। वो गुस्से से आग की तरह तपते हुए चला गया। ऐसे ही शाम हो गई। शाम को रूहानी घर आई तो उसने देखा देखा विवान अभी तक नहीं आया है। ये देख वो फ्रेश हो गई और रेडी हो गई। विवान कहाँ है, वो अभी तक आए क्यों नहीं? रूहानी में वक्त पर गौर फरमाते हुए कहा, अभी रात के नौ रहे थे, डिनर का वक्त हो रहा था। फिर रूहानी को सुबह वाला किस्सा याद आया जब उसने विवान ने रुडली बात की थी। वो अपने दोनों हाथों को अपने सर पर अड़ाते हुए बोली, ओ गॉड, कहीं विवान हमसे गुस्सा तो नहीं है सुबह वाली बात पर। इतना बोल रूहानी ने सात से आठ बार विवान को कॉल किया, लेकिन विवान ने उसके कॉल का कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया। ये देख रूहानी और भी डर गई। आज का दिन है उसके किए खराब था। उसने आज सुबह से विवान का चेहरा नहीं देखा था। उसके मन में बेचैनी हो रही थी। तभी उसके कमरे में नॉक हुआ। रूहानी को लगा विवान होगा, इसलिए जल्दी से उसने जाकर रूम का दूर ओपन किया तो उसका चेहरा एकदम से मुरझा गया। To be continued.